दोस्तो आज हम आपको बोलीवूड की दो ऐसी हिरोईनों के बारे में बताएंगे जो विलन के साथ कुछ एंटिमैंट सीन करते हुए बदसलूगी का शिकार हो चुकी हैं लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आपको बता दें कि अगर आप अभी बच्चे हैं तो इस वीडियो को कृप्या करके यहीं पर बंद कर दें क्योंकि ये केवल व्यसको के लिए बनाई गई है तो दोस्तों आईए सबसे पहले बात करते हैं बॉलिवुड की धगड़ माधुरी दिक्षित के बारे में जब में एक रेप सीन से डर गई थी जी हां उनके रोंटे खड़े हो गई थे बॉलिवुड की धगड़ माधुरी दिक्षित 1989 में फिल्म प्रेम प्रतिग्या में नजर आई थी और इसी के एक रेप सीन के मामले में वो बुरी तरह से सैम गई थी आखिर मामला क्या था चलिए बताते हैं दरसल बात चल रही है फिल्म प्रेम प्रतिग्या के बारे में साल 1989 में इस फिल्म के लीड रोल में माधूरी दिख्षित के अलावा मिधुन चक्रवर्थी विनोध महरा और विलन के रूप में रंजीत थे अब विलन के रूप में रंजीत हैं तो आप समझी गए होगे कि माधूरी का डरना जायज भी था ये फिल्म सूपरीट रही थी इस फिल्म में माधूरी के साथ एक रेप सीन फिल्माया गया था माधूरी दिख्षित को जब डारेक्टर ने इसके बारे में बताया तो वो सहम गई हलां कि कहाने के मुताबिक रेप सीन की जरूरत भी थी और माधूरी इसके लिए तयार भी हो गई थी वैसे रंजीत की छवी एक खुंकार विलन की थी और माधूरी समझ नहीं पा रही थी कि कैसे हो गा ये सीन जब सीन शूट होना सुरू हुआ तो माधूरी दिख्षित दरी हुई थी और उन्होंने विलन रंजीत को ये कहकर अलग कर दिया कि मुझे हाथ मत लगाना मेडिया रिपोर्स की माने तो रंजीत ने उस सीन में माधूरी के साथ जबरदस्ती की थी और वो तै की गई स्क्रिप्ट के हिसाब से कुछ ज़्यादा ही रियक्ट कर गए थे रंजीत ज़्यादा हावी हो गए थे और वो अपना आपक हो बैटे थे जिसकी वज़े से माधूरी दिक्षित को ताकत के साथ उन्हें खुद से अलग करना पड़ा और यह सब दावा किया जाता है कि इस दोरान माधूरी ने रंजीत के हाथ पर काट भी लिया था तब जाकर रंजीत दूर हटे अब आई ये बात करते हैं मशूर अभिनेत्री करिश्मा कपूर के बारे मी दोस्तों क्या आपको फिल्म राजा हिंदुस्तानी का वो सीन याद है जिसमें आमिर खान ने करिश्मा कपूर के साथ जमकर लिपलोक किया था हमें पूरा यकीन है कि आप उस सीन को नहीं भूले होंगे और भूलेंगे भी क्यों आखिर उसी सीन ने इस फिल्म में जवर्दस तड़का जो लगया था लेकिन क्या आपको पता है कि फिल्म राजा हिंदुस्तानी के इस सीन को लेकर करिश्मा कपूर ने एक बहुत बड़ा राज खोला है जो आमिर से जुड़ा हुआ है जीहां दोस्तों अगर आप भी इस राज के बारे में सुनेंगे तो शर्म से पानी पानी हो जाएंगे लेकिन आमिर खान के इस बेसर्मी भरे राज को खोलने से पहले आपको बता दें कि फिल्म राजा हिंदुस्तानी साल 1996 में रेलिज हुई थी और उस साल की सबसे बड़ जाता है फिल्म की अभिनेतरी करिश्मा कपूर ने अपने एक इंटर्व्यू में कुछ राज खोले हैं जो आज तक शया धी किसी को पता हैं जीहां दोस्तों उनका कहना है कि इस फिल्म में डारेक्टर धर्मेश ने अपनी सारी जान जोंकती थी लेकिन उनसे पहले फिल्म जीहां दोस्तों करिश्मा का कहना है कि इस फिल्म में जो किसिंग सीन किया गया है उसे करते समय आमिर खान काफी शर्मा रहे थे क्योंकि सीन था ही इतना लंबा लेकिन डारेक्टर धर्मेश के समझाने पर आमिर खान वह सीन करने के लिए तयार हो गए आपको बता दें कि आमिर ने यह सीन करने से पहले करीब एक लीटर बोट का पीली थी और उनकी ये हरकत देखकर सभी हैरान हो गए थे कि आमिर खान ऐसा कैसे कर सकते हैं क्योंकि उनकी चवी एक बहुत बढ़िया इंसान की भी रही है लेकिन आमिर ने कहा कि उन्होंने अपने अंदर की शर्म के साथ चुम्मा चाटी करने वाले आमिर खान की इस हरकत के बारे में आप क्या कहेंगे हमें कमेंट करके जरूर बताएं और साथ ही हमारे चैनल को भी सब्स्राइब कर दें धन्यवाद